कृष्णा साथियों, मैं भी कृष्णा Gyan Sahara चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप? आपके अच्छे स्वास्थ्य और सुखद जीवन की मंगल कामना करती हूँ। आपके और अपने इष्ट देवों को कोटि कोटि नमन करते हुए, बड़ों को प्रणाम करते हुए वीडियो प्रारंभ करते हैं। साथ ही आज की वीडियो में बात करेंगे नवग्रह पूजा की, यानी कि आप अपने घर में सरल तरीके से नवग्रह पूजन किस प्रकार करें। नवग्रह पूजन करने से हमारे सारे ग्रह हमारे अनुकूल हो जाते हैं। किसी भी ग्रह की कोई भी आपके जीवन में, आपकी कुंडली में कोई दोष अगर होता है या कोई थोड़ा कमजोर ग्रह होता है तो नवग्रह की पूजा कर देने से नवग्रह हमारे शांत हो जाते हैं, हमारे अनुकूल हो जाते हैं। अपने घर में सरल विधि से किस प्रकार करें, आज की वीडियो में ऐसी जानकारी लेकर मैं आपके बीच में। चलिए झटपट वीडियो प्रारंभ कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। देखिए, नवग्रह का हम पहले सबसे पहले नवग्रह का निर्माण करेंगे, फिर उनके मंत्र और उच्चारण के साथ उनकी पूजा करेंगे। लेकिन नवग्रह का निर्माण करने से पहले सर्वप्रथम हम भगवान गणपति का आवाहन करेंगे। भगवान गणपति को यहाँ पर स्थापित करेंगे और उनको स्थापित कैसे करते हैं कि हम उनके लिए निमित्त स्वास्तिक बनाते हैं। स्वास्तिक कैसे बनाना है बिना काटे छाटे आपको अच्छी तरह पहले भी बताया गया है, फिर भी आप अभी देख भी रहे होंगे वीडियो में कैसे निर्माण हो रहा है इसका। बिना काटे छाटे हमेशा स्वास्तिक बना देना चाहिए। और ये हमने भगवान गणपति के निमित्त दूर्वा घास, एक जोड़ा दूर्वा घास लेते हैं हमेशा, तो एक जोड़ा दुर्गा दूर्वा घास हम यहाँ पर भगवान गणपति के लिए अर्पित कर देंगे। और यहाँ पर हम एक पीले रंग का फूल अर्पित करेंगे। ओम गण गणपति नमः, ओम श्री गणेशाय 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 नमः। इस तरह गणपति भगवान जी का स्मरण करते हुए उनको स्थापित करने के बाद हम नवग्रह की स्थापना करेंगे। सर्वप्रथम हम भगवान सूर्य ग्रह की स्थापना करेंगे, क्योंकि वो लाल रंग का होता है, वो लाल रंग को रिप्रेजेंट करता है। और हम इसे, इसके लिए मैंने लिया दाल, तो मैंने यहाँ पर लाल रंग की दाल ले ली है और लाल रंग की दाल से हम सूर्य ग्रह का निर्माण करेंगे। सूर्य ग्रह का निर्माण करने के बाद हम चंद्र ग्रह का निर्माण करेंगे। उसके लिए लिए है मैंने सफेद रंग के चावल। ये हमने चंद्र ग्रह का यहाँ पर हम निर्माण कर रहे हैं। पूरी तरह मैं आपको बताऊंगी आगे, ये सारा आप सब देखते रहिए। उसके बाद गुरु ग्रह, गुरु ग्रह का रंग पीला है और पीली चीजें ही उसमें चढ़ाई जाती हैं, पूजा की जाती है, पीला ही खाया जाता है। और गुरु ग्रह को मजबूत करने के लिए चने की दाल सर्वोत्तम मानी गई है। चने की दाल केले के वृक्ष के नीचे चढ़ाई भी जाती है और इसको गाय माता को भी खिलाया जाता है। उसके बाद फिर मंगल ग्रह का निर्माण करेंगे, क्योंकि मंगल ग्रह भी लाल रंग का ही होता है, तो इसलिए इसके लिए भी मैंने लाल मसूर की दाल ही ली है। यहाँ पर हम मंगल ग्रह का निर्माण करेंगे।
मंगल ग्रह का निर्माण करेंगे। उसके बाद जब पूजा करेंगे तो इनके मंत्र भी मैं आपको बताऊंगी। बुध ग्रह का निर्माण करेंगे तो बुध ग्रह हरा रंग होता है बुध ग्रह का, तो ये मैंने हरे रंग की दाल ली है। ये मैं इसलिए इतनी सरल चीजें बता रही हूँ, ये आपकी किचन में ही होती है तो महिलाओं को ना कोई परेशानी नहीं होती। आप आराम से किसी भी चीज का अपने घर की रसोई से ही आप अपने आप स्वयं भी, इसमें जरूरी नहीं है नवग्रह पूजा में पूरा परिवार बैठे, अगर आप चाहें तो आप स्वयं भी अकेले इस कार्य को कर सकती हैं, जो मैं ऐसे इस तरह से कर रही हूँ। आप भी नवग्रह पूजा कर सकती हैं अपने पूरे परिवार की खुशहाली के लिए, उनके ग्रह उनके अनुकूल हो जाए इसके लिए। उसके बाद हम शुक्र ग्रह का निर्माण करेंगे, क्योंकि शुक्र ग्रह भी सफेद है तो मैंने यहाँ पर सफेद चावल ले लिए फिर से, और ये मैंने शुक्र ग्रह का निर्माण कर लिया। उसके बाद हम निर्माण करेंगे शनि ग्रह का, क्योंकि शनि ग्रह के लिए काले रंग का प्रयोग किया जाता है। मैंने काली दाल ले ली है और मैंने यहाँ पर शनि ग्रह का निर्माण कर दिया है। शनि ग्रह का निर्माण कर देंगे। उसके बाद राहु और केतु का भी निर्माण हमें जरूर से जरूरी करना है। तो राहु और केतु का निर्माण करने के लिए मैं यहाँ पे थोड़ी सी जगह बना लेती हूँ, आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। राहु के लिए काले चीजों का इस्तेमाल किया जाता है और कहा जाता है कि राहु की पूजा करने के लिए अगर आप काले तिल का इस्तेमाल करते हैं तो वो बहुत उत्तम रहता है। तो मैंने यहाँ पर काले तिल ले लिए हैं राहु की पूजा के लिए। शनि की पूजा हो या राहु की पूजा हो, अगर आप काले तिल से उनकी पूजा करते हैं, उनका निर्माण करते हैं, ये ग्रह का परिचारक है काला रंग। उसके बाद बात करते हैं हम केतु की। केतु को चितकबरा बताया गया है, सफेद और काले रंग का या भूरे रंग का केतु को बताया जाता है। तो यहाँ पर मैं काला और सफेद दोनों चीजों को मिक्स कर लूंगी तो ये चितकबरे का साइन हो जाएगा। काला और सफेद मिक्स करके हम यहाँ पर केतु का निर्माण कर देंगे। ये मैंने केतु का भी निर्माण काला और सफेद मिक्स करके कर दिया है। तो इसको थोड़ा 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 हम पास कर देंगे तो फिर इस तरह से, फिर क्योंकि अभी पूजा शुरू नहीं की है, अभी तो हम चीजों को तैयार कर रहे हैं, जब हम पूजा करेंगे तो फिर ये ग्रह ऐसे के ऐसे ही रह जाएंगे। ये हमने नवग्रह का निर्माण कर लिया है। आप देख रहे हैं कि नौ चीजें मैंने नवग्रह की, आप अपने घर की किचन से ही कर सकते हैं। अब इस तरह से नौ ग्रह का निर्माण करने के बाद हम इसमें इनकी पूजा प्रारंभ करेंगे।
जय श्री राधे कृष्णा साथियों, मैं भी कृष्णा Gyan Sahara चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप? आपके अच्छे स्वास्थ्य और सुखद जीवन की मंगल कामना करती हूँ। आपके और अपने इष्ट देवों को कोटि कोटि नमन करते हुए, बड़ों को प्रणाम करते हुए वीडियो प्रारंभ करते हैं। साथ ही आज की वीडियो में बात करेंगे नवग्रह पूजा की, यानी कि आप अपने घर में सरल तरीके से नवग्रह पूजन किस प्रकार करें। नवग्रह पूजन करने से हमारे सारे ग्रह हमारे अनुकूल हो जाते हैं। किसी भी ग्रह की कोई भी आपके जीवन में, आपकी कुंडली में कोई दोष अगर होता है या कोई थोड़ा कमजोर ग्रह होता है तो नवग्रह की पूजा कर देने से नवग्रह हमारे शांत हो जाते हैं, हमारे अनुकूल हो जाते हैं। अपने घर में सरल विधि से किस प्रकार करें, आज की वीडियो में ऐसी जानकारी लेकर मैं आपके बीच में। चलिए झटपट वीडियो प्रारंभ कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। देखिए, नवग्रह का हम पहले सबसे पहले नवग्रह का निर्माण करेंगे, फिर उनके मंत्र और उच्चारण के साथ उनकी पूजा करेंगे। लेकिन नवग्रह का निर्माण करने से पहले सर्वप्रथम हम भगवान गणपति का आह्वान करेंगे। भगवान गणपति को यहाँ पर स्थापित करेंगे और उनको स्थापित कैसे करते हैं कि हम उनके लिए निमित्त स्वास्तिक बनाते हैं। स्वास्तिक कैसे बनाना है बिना काटे छाटे आपको अच्छी तरह पहले भी बताया गया है, फिर भी आप अभी देख भी रहे होंगे वीडियो में कैसे निर्माण हो रहा है इसका। बिना काटे छाटे हमेशा स्वास्तिक बना देना चाहिए। और ये हमने भगवान गणपति के निमित्त दूर्वा घास, एक जोड़ा दूर्वा घास लेते हैं हमेशा, तो एक जोड़ा दुर्गा दूर्वा घास हम यहाँ पर भगवान गणपति के लिए अर्पित कर देंगे। और यहाँ पर हम एक पीले रंग का फूल अर्पित करेंगे। ओम गण गणपति नमः, ओम श्री गणेशाय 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 नमः। इस तरह गणपति भगवान जी का स्मरण करते हुए उनको स्थापित करने के बाद हम नवग्रह की स्थापना करेंगे। सर्वप्रथम हम भगवान सूर्य ग्रह की स्थापना करेंगे, क्योंकि वो लाल रंग का होता है, वो लाल रंग को रिप्रेजेंट करता है। और हम इसे, इसके लिए मैंने लिया दाल, तो मैंने यहाँ पर लाल रंग की दाल ले ली है और लाल रंग की दाल से हम सूर्य ग्रह का निर्माण करेंगे। सूर्य ग्रह का निर्माण करने के बाद हम चंद्र ग्रह का निर्माण करेंगे। उसके लिए लिए है मैंने सफेद रंग के चावल। ये हमने चंद्र ग्रह का यहाँ पर हम निर्माण कर रहे हैं। पूरी तरह मैं आपको बताऊंगी आगे, ये सारा आप सब देखते रहिए। उसके बाद गुरु ग्रह, गुरु ग्रह का रंग पीला है और पीली चीजें ही उसमें चढ़ाई जाती हैं, पूजा की जाती है, पीला ही खाया जाता है। और गुरु ग्रह को मजबूत करने के लिए चने की दाल सर्वोत्तम मानी गई है। चने की दाल केले के वृक्ष के नीचे चढ़ाई भी जाती है और इसको गाय माता को भी खिलाया जाता है। उसके बाद फिर मंगल ग्रह का निर्माण करेंगे, क्योंकि मंगल ग्रह भी लाल रंग का ही होता है, तो इसलिए इसके लिए भी मैंने लाल मसूर की दाल ही ली है। यहाँ पर हम मंगल ग्रह का निर्माण करेंगे।
मंगल ग्रह का निर्माण करेंगे। उसके बाद जब पूजा करेंगे तो इनके मंत्र भी मैं आपको बताऊंगी। बुध ग्रह का निर्माण करेंगे तो बुध ग्रह हरा रंग होता है बुध ग्रह का, तो ये मैंने हरे रंग की दाल ली है। ये मैं इसलिए इतनी सरल चीजें बता रही हूँ, ये आपकी किचन में ही होती है तो महिलाओं को ना कोई परेशानी नहीं होती। आप आराम से किसी भी चीज का अपने घर की रसोई से ही आप अपने आप स्वयं भी, इसमें जरूरी नहीं है नवग्रह पूजा में पूरा परिवार बैठे, अगर आप चाहें तो आप स्वयं भी अकेले इस कार्य को कर सकती हैं, जो मैं ऐसे इस तरह से कर रही हूँ। आप भी नवग्रह पूजा कर सकते हैं अपने पूरे परिवार की खुशहाली के लिए, उनके ग्रह उनके अनुकूल हो जाए इसके लिए। उसके बाद हम शुक्र ग्रह का निर्माण करेंगे, क्योंकि शुक्र ग्रह भी सफेद है तो मैंने यहाँ पर सफेद चावल ले लिए फिर से, और ये मैंने शुक्र ग्रह का निर्माण कर लिया। उसके बाद हम निर्माण करेंगे शनि ग्रह का, क्योंकि शनि ग्रह के लिए काले रंग का प्रयोग किया जाता है। मैंने काली दाल ले ली है और मैंने यहाँ पर शनि ग्रह का निर्माण कर दिया है। शनि ग्रह का निर्माण कर देंगे। उसके बाद राहु और केतु का भी निर्माण हमें जरूर से जरूरी करना है। तो राहु और केतु का निर्माण करने के लिए मैं यहाँ पे थोड़ी सी जगह बना लेती हूँ, आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। राहु के लिए काले चीजों का इस्तेमाल किया जाता है और कहा जाता है कि राहु की पूजा करने के लिए अगर आप काले तिल का इस्तेमाल करते हैं तो वो बहुत उत्तम रहता है। तो मैंने यहाँ पर काले तिल ले लिए हैं राहु की पूजा के लिए। शनि की पूजा हो या राहु की पूजा हो, अगर आप काले तिल से उनकी पूजा करते हैं, उनका निर्माण करते हैं, ये ग्रह का परिचारक है काला रंग। उसके बाद बात करते हैं हम केतु की। केतु को चितकबरा बताया गया है, सफेद और काले रंग का या भूरे रंग का केतु को बताया जाता है। तो यहाँ पर मैं काला और सफेद दोनों चीजों को मिक्स कर लूंगी तो ये चितकबरे का साइन हो जाएगा। काला और सफेद मिक्स करके हम यहाँ पर केतु का निर्माण कर देंगे। ये मैंने केतु का भी निर्माण काला और सफेद मिक्स करके कर दिया है। तो इसको थोड़ा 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 हम पास कर देंगे। तो फिर इस तरह से, फिर क्योंकि अभी पूजा शुरू नहीं की है, अभी तो हम चीजों को तैयार कर रहे हैं, जब हम पूजा करेंगे तो फिर ये ग्रह ऐसे के ऐसे ही रह जाएंगे। ये हमने नवग्रह का निर्माण कर लिया है। आप देख रहे हैं कि नौ चीजें मैंने नवग्रह की, आप अपने घर की किचन से ही कर सकते हैं। अब इस तरह से नौ ग्रह का निर्माण करने के बाद हम इसमें इनकी पूजा प्रारंभ करेंगे। सुपारी में जब हम भगवान गणपति की पूजा करके यहाँ पर हमने सुपारी लगा दी, सभी नवग्रह में हम एक एक सुपारी रखना प्रारंभ कर देंगे। पूजा के समय जब हम पूजा करते हैं तो सुपारी को अत्यंत उत्तम माना गया है, सबसे ज्यादा पवित्र वस्तु है और पूजा में जरूर इस्तेमाल की जाती है और करनी भी चाहिए। तो यहाँ पर हम नवग्रह का निर्माण कर रहे हैं तो इसलिए हम इसमें सुपारी अवश्य ही लगाएंगे, जिससे हमारे नवग्रह हमारे अनुकूल हो जाएं, उत्तम हो जाएं। उसके बाद हम वस्त्र स्वरूप एक एक कलावा जो है वो हम इनको पहना देंगे।
वस्त्र स्वरूप का लावा मैंने पहनाना शुरू कर दिया, आप देख रहे होंगे। गणपति भगवान को भी पहले आप पहना दीजिएगा। इस प्रकार पहनाते हुए आप चाहे तो कोई भी मंत्र का उच्चारण बीच बीच में कर सकते हैं। जैसे आप जिस भी ग्रह के लिए ओम, जैसे मैं बात करूं तो बुध ग्रह पर मैं पहुंच चुकी, तो बुध ग्रह की पूजा कर रहे हैं तो ओम बुद्धाय नमः। शुक्र ग्रह की बात कर रहे हैं तो ओम शुक्राय नमः, शम शनिचराय नमः, ओम राहवे नमः, ओम केतवे नमः, ओम मंगलाय नमः। ये हमने इस तरह से इनको वस्त्र अर्पित कर दिया। उसके बाद हम इनके ऊपर पुष्प अर्पित करेंगे। अब देखिए हम यहाँ पर पुष्प अर्पित करेंगे। अगर मैं बात करूं गुरु ग्रह की तो पीला रंग परिचय, जैसे होता है ना, पीले रंग का पुष्प मेरे पास है। अगर आपके पास किसी वजह से पीले रंग का पुष्प ना हो तो बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। आपके पास जो भी फूल हो वो आप चढ़ा दीजिएगा। ओम मंगलाय नमः, ओम बुद्धाय नमः, ओम शुक्राय नमः, शनिचराय नमः, राहवे नमः, केतवे नमः, मंगलाय नमः, चंद्राय नमः। इस तरह से हमने सबको पुष्प अर्पित कर दिया है। माता लक्ष्मी की कृपा है तो चाहे तो एक गुड़हल का फूल भी आप की इस पर अर्पित कर सकते हैं, तो गुलाब का अर्पित कर सकते हैं, जो भी आपके पास हो। इसमें ऐसी कोई बंदिश नहीं है। फिर हम छींटे लगाएंगे। ओम श्री गणेशाय नमः, ओम गुरुवे नमः, ओम मंगलाय नमः, ओम बुद्धाय नमः, ओम शुक्राय नमः, ओम शनिचराय नमः, ओम राहवे नमः, ओम केतवे नमः, ओम सूर्याय नमः, ओम सोमाय नमः। इस तरह से हमने इनके ऊपर ये हमने कुमकुम से इनको, और उसके बाद आप अपने मस्तक पर भी इस तिलक को लगा लेंगे। आप देख नहीं पा रहे होंगे लेकिन मैंने अपने मस्तक पर तिलक लगा लिया है। हाथ जोड़कर प्रणाम करेंगे और फिर उसके पश्चात हम दीपक जलाकर इनकी आरती करेंगे। दीपक की पहले पूजा कर लेते हैं, थोड़े से अक्षर डाल देते हैं। दीपक दीप प्रज्वलित हो चुका है। ओम अग्नि देवताय नमः, ओम अग्नि देवताय नमः, ओम अग्नि देवताय नमः।
ओम अग्नि देवताय नमः, ओम अग्नि देवताय नमः। दीपक की पूजा करने के पश्चात आप आरती करेंगे नवग्रह की। ओम श्री गणेशाय नमः, ओम श्री गणेशाय नमः, ओम सूर्याय नमः, ओम मंगलाय नमः, ओम बुधाय नमः, ओम गुरुवे नमः, ओम राहवे नमः, ओम केतवे नमः, ओम शनिचराय नमः, ओम सोम सोमाय नमः, ओम सोम सोमाय नमः, ओम मंगलाय नमः, ओम बुधाय नमः। इस तरह से सब आप गुरु जितने भी नवग्रह हैं उनकी पूजा करेंगे। उसके पश्चात आपने दीपक इनके पास ही रख देंगे और हाथ जोड़कर भगवान से प्रार्थना करेंगे कि हे प्रभु, नवग्रह हमारी कुंडली में कहीं भी कमजोर हो, कोई भी ग्रह कमजोर हो, उन ग्रहों को मजबूत करे। हे प्रभु, नवग्रह हमारे शांत रहे, हमारे अनुकूल रहे, उत्तम रहे। हमारे जीवन में अगर किसी ग्रह की वजह से कोई समस्या, कोई परेशानी, कोई कष्ट है तो उसको दूर करें। आप इसी के साथ साथ अपने सभी परिवारजन का भी नाम ले सकते हैं, अपने बच्चों का, अपने पति का। अगर पति कर रहे हैं तो अपनी पत्नी और बच्चों का ले सकते हैं। अगर पति पत्नी दोनों मिलकर इस पूजा को करते, देखिए बहुत अधिक सामान आपको व्यवस्थित करने की जरूरत नहीं है, कोई समय व्यवस्थित करने की जरूरत नहीं है। वैसे तो ये नवग्रह पूजन नवरात्रि में अति ही उत्तम रहता है। अगर आप नवरात्रि में कर पाए किसी भी दिन तो अति उत्तम है। अष्टमी नवमी वाले दिन कर लें, चाहे दशमी वाले दिन कर लें, और अगर न कर पाए तो किसी भी शुक्रवार में कर लें, किसी भी पूर्णिमा के दिन कर लें, किसी भी समय कर लें, सुबह कर लें या शाम कर लें। इस तरह से घर की चीजों का नवग्रह का आप निर्माण कर लें। घर में आपके जितनी भी ये वस्तुएं, ये सब किचन की वस्तुएं हैं, ये आपके घर के मंदिर की वस्तुएं हैं, इनका आप निर्माण कर लें। उसके पश्चात आपने इन्हें, इन्हें पुष्प और धूप दीप सब इनको अर्पित कर दें। उसके बाद मन ही मन प्रार्थना कर लें कि आप हमारे सब ग्रह हमारे अनुकूल हो जाए, भगवान गणपति हमारे, ए, हमारे अनुकूल रहे, हमारे विघ्नों को दूर करें और उसके साथ नवग्रह हमारे अनुकूल हो जाए। ऐसा प्रार्थना करते हुए अपने परिवार की सुख शांति की खुशहाली की कामना करके इसको आप नवग्रह की पूजा को कर लेते हैं। ये नवग्रह की पूजा जो आपने की है इसको एकदम उस स्थान से नहीं हटाना चाहिए। जब तक दीपक जल रहा है तब तक ये पूजा ऐसे के ऐसे रखी रहेगी। जब आपका दीपक स्वतः शांत हो जाए, जब दीपक शांत हो जाए उसके पश्चात आपको ये सारी सामग्री एकत्रित कर कर, ये जो आपने नवग्रह हेतु ये सामग्री तैयार की है, ये सारी की सारी सामग्री एकत्रित करके आपको इसका विसर्जन कर देना है। आप इसको जल विसर्जित करिए या आप इसको भूमि विसर्जित करिए। भूमि विसर्जन का मतलब क्या है कि किसी भी कच्चे स्थान को थोड़ा खोद कर और आप पहले उस पर थोड़ा सा गंगा जल डालिए, थोड़े से अक्षर डालिए, उसके बाद ये सारी सामग्री जो आपने किसी चीज में एकत्रित करी है वो उसमें दबा दीजिए और उसे अच्छे से ढांप दीजिए। अगर आप ऐसा नहीं कर रहे हैं और आपको लगता है हम जल प्रवाहित कर सकते हैं तो इस सारी सामग्री को एकत्रित कर कर इनके ऊपर कुछ दक्षिणा रखकर आप उसको जल प्रवाहित कर दीजिए। तो इस प्रकार नवग्रह की पूजा हमारी पूर्ण हुई। अगर हम पंडित जी से कराते हैं तो इस पे बस फल और रखवा देते हैं कभी-कभी, या कोई दक्षिणा रखवा देते हैं, क्योंकि हमें दक्षिणा किसी को देनी नहीं है, हमने स्वयं पूजा किया है, तो हम हाथ जोड़कर भगवान से प्रार्थना करके आप नवग्रह शांति की इस पूजा को पूर्ण करते हैं। तो ये नवग्रह शांति की पूजा पूर्ण हुई। आशा करती हूँ ये आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी और आपके लिए बहुत उपयोगी भी साबित होगी। तो इजाजत दीजिए, मिलती हूँ एक और जबरदस्त वीडियो के साथ। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना और अपने अपनों का ख्याल कीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, जितना चाहे अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और कभी भी अपने नवग्रह शांति के लिए महीने में एक बार इस पूजा को अपने घर में प्रेम पूर्वक कर लीजिए, शांति से कर लीजिए। निश्चित निश्चित आपके ग्रह शांत होंगे। जो भी आपके कुंडली में उथल पुथल या जीवन में उथल पुथल है, परेशानियां हैं, कष्ट है, सब दूर हो जाएंगे। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना और कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय, जय माता दी, राधे राधे, जय बजरंगबली कुछ भी लिखे, लेकिन लिखिए जरूर। ईश्वर आपकी मदद करे।